जी नमस्कार, स्वागत है आपका Technical Vikki यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों, आज के इस वीडियोस में मैं आपको बताने वाला हूं कि आप किस तरीके से एक अच्छा जो है वीडियोस को एडिट कर सकते हो। वीडियोस एडिट करना बहुत ही नॉर्मल सा प्रोसेस है और काफ़ी अच्छे तरीके से आप कर सकते हो। मैं आज बताऊंगा फिल्मोरा 9 से आपको वीडियो एडिट करना। तो सबसे पहले आपको फिल्मोरा 9 को डाउनलोड कर लेना है। ये एक फ्री सोर्स सॉफ्टवेयर नहीं है, ये एक पेड सॉफ्टवेयर है। अगर आप इसे बाय करना चाहो तो फिल्मोरा के ऑफिशियल वेबसाइट से जाके बाय कर सकते हो और वहाँ पे आपको इसका ट्रायल भी मिल जाएगा, डाउनलोड कर सकते हो डायरेक्ट फिल्मोरा के वेबसाइट से, ये फ्री में भी डाउनलोड हो जाता है। ठीक है, तो सबसे पहले डाउनलोड करना है, उसके बाद इंस्टॉल करना है। इंस्टॉल करने के बाद जब आप डबल क्लिक करोगे तो कुछ इस तरीके का इंटरफेस ओपन होगा। यहाँ पे आपको करना है न्यू प्रोजेक्ट। ठीक है, तो न्यू प्रोजेक्ट पे क्लिक करने के बाद ये कुछ इस तरीके से ओपन हो जाएगा और ओपन होने के बाद जैसे ही ये ओपन होगा इसमें आपको क्या करना है, ड्रैग करना है। जो भी आपका वीडियोज़ रहेगा उसे कुछ इस तरीके से इनके अंदर ड्रैग कर लेना है। ठीक है, सबसे पहले मैं इनमें ड्रैग कर लेता हूँ, या फिर अगर आप दूसरे तरीके से लाना चाहो तो यहाँ पे इंपोर्ट मीडिया फाइल पे क्लिक करके और अपना जो भी वीडियोज़ रहेगा, यहाँ से डेस्कटॉप पे है मेरा वीडियोज़, तो इसको सेलेक्ट करके ओपन कर लूँगा तो यहाँ पे वीडियोज़ आ जाएगा। ठीक है, और हर एक चीज़ यहाँ पे मैं बताने वाला हूँ, आप इसमें किस तरीके से टेक्स्ट डाल सकते हो, इफेक्ट डाल सकते हो और भी बहुत सारी चीज़ें जो जो होती है वीडियो एडिट करने के लिए रिक्वायरमेंट, हर एक चीज़ मैं आपको यहाँ पे बताने वाला हूँ। तो वीडियोज़ को शुरू से लेकर लास्ट तक आपको देखना है। ठीक है, फर्स्ट क्या करेंगे, यहाँ पे राइट क्लिक करेंगे और इंसर्ट पे क्लिक कर देंगे। यहाँ दो नंबर में दिख रहा है इंसर्ट, आप शिफ्ट प्लस आई दबा के भी इस पर जा सकते हो। ठीक है, यहाँ पे देख सकते हो ये कुछ पूछ रहा है मैच टू मीडिया, तो आप अगर मैच टू मीडिया करोगे तो ये ऑटोमेटिक यहाँ पे फिट हो जाएगा, या फिर डोंट चेंज, जैसा है कि वैसा ही यहाँ पे आ जाए, कुछ भी चेंज इसके अंदर ना हो। ठीक है, तो देख सकते हो ये पूरा का पूरा जो भी फॉर्मेट इसका रहेगा, जैसे कि अभी इसका फॉर्मेट मैं अगर आपको दिखाऊँ तो यहाँ से देख सकते हो इनका फॉर्मेट क्या है। वीडियोस का फॉर्मेट भी आप चेक कर सकते हो। वैसे अभी ये नाइन्टी ट्वेंटी और टेन एट्टी है आई थिंक. ठीक है, उसके बाद आगे बढ़ते हैं। तो फर्स्ट आपको क्या करना होता है, जो भी चीज़ें आपका गलत गलत पार्ट इसके अंदर पुट हो जाता है उसे कट करना होगा। ठीक है, तो यहाँ पे क्लिक करा, देख सकते हो यहाँ पे, और यहाँ से मुझे कट करना होगा। तो यहाँ सबसे पहले इसको ड्रैग करके इसे, ये जो दिख रहा है रेड आपको, इसे ड्रैग करके ले जाना है जहाँ से भी काटना होगा आपको, और इस एक कैंची टाइप का दिख रहा है इस पर क्लिक करना है। ठीक है, क्लिक करने के बाद ये देखो कट गया है, और इसको सिलेक्ट कर लेना है पहले। सिलेक्ट करने के बाद राइट क्लिक करके यहाँ से डिलीट पे कर देना है क्लिक। ये हो चुका है डिलीट। तो इस तरीके से आप जो भी अनवांटेड पार्ट रहेगा इस वीडियोस के अंदर उसको डिलीट कर सकते हो। ठीक है, अभी बात करते हैं इनके अंदर अगर आप म्यूज़िक लगाना चाहो तो म्यूज़िक किस तरीके से लगा सकते हो। नॉर्मल इस ऑडियो पे क्लिक करोगे और इसके अंदर बहुत सारे ऑलरेडी म्यूज़िक डले हुए हैं। सबसे पहले आप इसको यहाँ पे नीचे ड्रैग कर दोगे और उसका फिर वॉल्यूम डाउन कर दोगे तो ये आपके साथ वीडियो के साथ म्यूज़िक ऐड हो जाएगा।
इस टेक्स्ट ऐड करने का भी बहुत ही नॉर्मल सा प्रोसेस, जो भी टेक्स्ट आपको ऐड करना हो सबसे पहले उन्हें सेलेक्ट कीजिए। सेलेक्ट करने के बाद नीचे ड्रॉप कीजिए, ड्रैग एंड ड्रॉप कुछ इस तरीके से, और ये देख सकते हो ये फिट हो चुका है, ठीक है। अभी देख सकते हो यहाँ पे जो भी लिखा हुआ था इसमें ऑलरेडी वही आ रहा है, ठीक है। अगर आप इसे एडिट करना चाहो तो इस पर डबल क्लिक करोगे, डबल क्लिक करने के बाद ये देखो यहाँ पर जो भी मैं लिखूंगा वो यहाँ पे ऐड हो जाएगा, ठीक है। ये अभी मैंने इसे डिलीट कर दिया, देख सकते हो, और यहाँ पे मैं लिखता हूँ, देख सकते हो आप, तो ये देखो नीचे में लिखा आ रहा है। तो नॉर्मल सा प्रोसेस है टेक्स्ट ऐड करने का, टेक्स्ट कुछ इस तरीके से आप ऐड कर सकते हो। उसके बाद है ट्रांजैक्शन। ट्रांजैक्शन बहुत ही खास है, मैं आपको दिखाता हूँ। सबसे पहले ट्रांजैक्शन ऐड करने के लिए आपको काटना पड़ेगा एक बार वीडियोज़ को, बीच से यहाँ पर मैंने काटा, उसके बाद यहाँ से इसे ड्रैग करके इसके अंदर डाल दिया, ठीक है। डालने के बाद क्या होगा, जब भी अब वीडियोज़ यहाँ से प्ले होगा तो देखो किस तरीके से बीच में इफेक्ट आएगा,
स्वागत है आपका मेरा यूट्यूबर यूट्यूब चैनल के के एक नए वीडियोस में।
देखा। तो यही है ट्रांजैक्शन। ट्रांजैक्शन बहुत सारे इसके अंदर, बंद करता हूँ।
आज मैं आप लोगों को बताने वाला।
तो यही है ट्रांजैक्शन। ट्रांजैक्शन इसके अंदर बहुत सारे दिए हुए हैं, ऊपर से लेकर नीचे तक आप एक एक करके सबको ट्राई कर सकते हो, ठीक है। उसके बाद है इफेक्ट। इफेक्ट लगाने के बाद जो है जो भी इस तरीके से दिख रहा है आपको, ये कलर इस तरीके से हो जाएगा आपका वीडियोस, ठीक है। तो मैं एक पुट करके दिखाता हूँ यहाँ पे, जैसे कि मैंने अभी यहाँ पे ये डाला और वीडियोस को सेलेक्ट किया और इसे देख सकते हो वीडियोस का कलर चेंज हो चुका है, ठीक है। तो इसी तरीके से आप जो भी यहाँ पे चीज़ें डालोगे, जैसे कि एक ये मैं एक बार डाल के दिखाता हूँ, आपको क्लियर पता चल जाएगा। डाला, ये देखो वीडियोज कुछ इस तरीके से हो चुका है। उसके बाद है एलिमेंट। एलिमेंट में भी कुछ इस टाइप टाइप के एलिमेंट है, अगर आपको यूज़ में आए तो आप इसे यूज कर सकते हो और वीडियोज़ को एडिट कर सकते हो, ठीक है। बात करते हैं फाइनल। जब ये ट्रांजैक्शन, टेक्स्ट, ऑडियो, इफेक्ट सारी चीज़ें आप इसमें इंक्लूड कर दोगे और वीडियोज़ को कट कर लोगे तो आपका वीडियोज़ हो जाएगा फाइनल, ठीक है। जब वीडियोज़ हो जाएगा फाइनल तो आपको करना क्या होगा, इसे एक्सपोर्ट करना होगा। सबसे पहले आप एक बार चेक कर लो प्ले करके कि आपका वीडियो सही से एडिट हो पाया है नहीं। अगर सही से एडिट हो गया हो, कोई भी दिक्कत नहीं हो कहीं पर, तो आपको करना क्या है, यहाँ पे एक्सपोर्ट पे क्लिक करना है। एक्सपोर्ट पे क्लिक करने के बाद ये ऑफलाइन में भी होगा, तो इसीलिए अभी मैं इस पर क्लिक करता हूँ और यहाँ देख सकते हो आपको फॉर्मेट दिखाई देगा। आप जिस भी फॉर्मेट में इसे एक्सपोर्ट करना चाहो उस फॉर्मेट में इसे एक्सपोर्ट कर सकते हो। जैसे यहाँ डिवाइस अकॉर्डिंग दिया हुआ है, आईपैड, आईफोन, उसके बाद स्मार्ट टीवी, यहाँ पे लोकल पे है M P four, A V I, M O V और भी बहुत सारे फॉर्मेट है, थ्री जी पी। तो आपको जिस भी क्वालिटी में इस वीडियोज़ को एक्सपोर्ट करना हो उस पर टिक करो। जैसे मैं एम पी फोर पे क्लिक किया हूँ अभी, और उसके बाद अगर आप इसकी क्वालिटी चेंज करना चाहो एम पी फोर में भी, तो यहाँ सेटिंग पे क्लिक करके इसकी रेजोल्यूशन जो है यहाँ पे, यहाँ से इसकी चेंज कर सकते हो, ठीक है। और भी बहुत सारी है, लेकिन अगर आपको बेटर क्वालिटी चाहिए तो जैसे है ये ऑटोमेटिक रहने देना, कोई दिक्कत नहीं है, अच्छा क्वालिटी निकाल के देगा आपको एम पी फोर का, ठीक है। उसके बाद डायरेक्ट आपको एक्सपोर्ट पे क्लिक कर देना है। ये जो है आपका फाइल एक्सपोर्ट होके आपके सी ड्राइव के अंदर कुछ इस तरीके से जो आपका नाम बना होगा वहाँ पे जाके वंडरशेयर फिल्मोरा के अंदर आ जाएगा आउटपुट के अंदर, ठीक है। अगर आप इस लोकेशन को चेंज करना चाहो तो इस पर क्लिक करके अपना लोकेशन डेस्कटॉप भी सिलेक्ट कर सकते हो। तो जब भी आप एक्सपोर्ट करोगे ये डेस्कटॉप पे जाके सेव हो जाएगा। तो कुछ इस तरीके से अपने वीडियोज़ को आप एडिट कर सकते हो। बहुत ही नॉर्मल सा प्रोसेस है और कहीं भी आप इनको यूज़ कर सकते हो। उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आया हो तो लाइक का बटन जरूर दबाएं, अपने दोस्तों को जरूर शेयर करें और चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस करते समय सेलेक्ट कर लीजिए और नोटिफिकेशन मिलते हैं आपसे नए वीडियोज़ के साथ।